सावधानी में ही समझदारी।
Smiley, तुम शाम को पार्क में खेलने आओगी ना?
हाँ, बिल्कुल।
हेलो बच्चों।
हेलो।
अंकल, क्या ये प्यारा सा पिल्ला आपका है?
हाँ बेटा, क्या तुम इसके साथ खेलना चाहोगे?
हाँ हाँ।
तो आ जाओ मेरे साथ।
Guppy, तुम जानते हो ना, ऐसे ही किसी अनजान लोगों के साथ हमें नहीं जाना चाहिए।
हाँ हाँ। अंकल, कहीं जाने की क्या ज़रूरत है? हम इसके साथ यहीं खेल लेते हैं ना।
बेटा, क्या तुम्हें टॉफी पसंद है? मेरे पास सबसे स्वादिष्ट टॉफी है। ये देखो।
अरे वाह, ये तो मेरी मनपसंद टॉफी है।
Smiley, ना ना ना, किसी अनजान से कुछ नहीं लेना, याद है ना तुम्हें?
बच्चों बच्चों,
दादाजी!
दादाजी?
अरे, वो अंकल कहाँ भागे जा रहे हैं?
क्या हुआ बच्चों? कौन थे वो अंकल?
पता नहीं दादाजी, वो अंकल आपको देखकर भाग गए।
अच्छा, ऐसा। हम्म, चलो आओ अब हम घर चलें।
दादाजी, ये आपके हाथ में क्या है?
ये एक किताब है, क्या तुम लोग देखना चाहोगे?
हाँ, घर चलकर इस किताब को पढ़ते हैं।
वाह दादाजी, इसमें कितने सुंदर फूलों के चित्र हैं।
हाँ, और खासकर ये वाला तो मुझे बहुत सुंदर लग रहा है। अगर सच में ये मुझे कहीं दिख जाए तो इसे मैं अपने पास रख लूँ।
हाँ, अगर ये फूल इतना सुंदर है तो सोचो इसकी खुशबू कितनी अच्छी होगी।
बच्चों, तुम सही कह रहे हो, ये फूल बहुत सुंदर हैं, पर क्या तुम जानते हो ये देखने में जितने सुंदर हैं, ये उतने ही खतरनाक भी हैं।
खतरनाक?
क्या सच में दादाजी?
हाँ बेटा, इन फूलों में से कुछ फूल दुनिया के सबसे खतरनाक फूलों में से हैं।
पर दादाजी, देखने में लगता नहीं है कि ये हमें कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं।
Smiley, कभी-कभी देखने में चीजें जैसे दिखती हैं, वैसी होती नहीं, फिर चाहे वो लोग हों या फूल। जैसे तुम्हें वो अनजान अंकल स्कूल के बाहर मिले थे, वो तुम्हें कैसे लगे थे?
हाँ, देखने में तो वो बहुत अच्छे लग रहे थे।
लेकिन फिर वो आपको देखकर भागे क्यों?
ये ही तो सोचने वाली बात है बच्चों।
हम्म, मुझे लगता है वो भी इन फूलों की तरह ही थे, सिर्फ़ देखने में अच्छे, लेकिन खतरनाक।
सही समझे Guppy.
हाँ दादाजी, मुझे याद है, आपने हमें पहले भी अनजान लोगों के खतरे के बारे में समझाया था और आज उसी वजह से हम उन अंकल की बातों में नहीं आए।
पर दादाजी, इस किताब को देखकर, सोचकर और समझकर जैसे हमने दोबारा अनजान लोगों से खतरे के बारे में समझा, उससे ये बात अब मुझे हमेशा याद रहेगी।
अनजान लोगों से रहे सावधान, यही है आज का ज्ञान। ना करे किसी अनजान से बात, ना ले कुछ उनसे, चाहे जितना भी लगे खास, सुरक्षा का अपनी रखे ध्यान।
समझदार बच्चे, अब मुझे पूरा विश्वास है कि तुम अनजान लोगों से हो सकने वाले खतरे को समझ गए हो।
दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आप भी हमारी तरह अनजान खतरे से सावधानी बरतेंगे। किसी अनजान से बात करना, उनसे कुछ लेना या उनके साथ जाना खतरनाक है। इस बात का हमेशा ध्यान रखें। अनजान लोगों के साथ हमें और क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, इस बारे में सोचें और अपने दोस्तों और परिवार को बताएं।
बाय बाय दोस्तों, अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे।